अच्छा है कभी-कभी तुम खुद को असहाय महसूस करो रातना असहायता से ही उत्पन होती है और यही असहायता तुम्हारे आंकार को गिराने में मदद करती है जब तुम हर स्थिती में कुछ कर सकते हो तो अंकार कभी नहीं गिरता तुम्हें कुछ ऐसी स्थितियों का सामना करना पड़ता है जहां तुम पूरी तरह से असमर्थ होगे तुम कुछ करना चाहोगे लेकिन तुम कुछ नहीं कर सकते कुछ भी करना असंबब हो मनुष्य की असहायता को देखो और आहंकार की सारी बगवास जो वे सूचता रहता है ना तो जनम और ना ही मृत्यों हमारे हाथ में है कुछ भी हमारे हाथ में नहीं है जब तुम ये समझ जाते हो तो प्रातना उत्पन होती है प्रातना एक पुकार है असहायता की गेरी पुकार और प्रात्ना विक्ति को धार्मिक बनाती है बस अपनी असहायता को महसूस करो कुछ उभरने लगेगा तुम धर्ती पर जोख सकते हो या आकाश की ओर देख सकते हो तुम कुछ कह सकते हो जिसे कहने पर तुमें खुद आश्चरे होगा तुम एक छोटे बच्चे की तरह बन जाओगा और जब एक बच्चा आसहाय दुखी होता है और कोई रास्ता नहीं पाता तो वह पिता या माता को पुकारता है और वह पुकार अक्तियंत अर्थपूंग होती है वो पुकार तुमें प्रभू से जोडती है तभी का है हारे को घरी ना चड़ो झाल झाल क्वाण